आज की हमारी class H D P first year के लिए Genetics की और सेकेंड ईयर के लिए veterinary Gynaecology की है। और इस क्लास के अंतर्गत अपन पिछली क्लास में पढ़ रहे थे स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में। तो स्पर्मेटोजेनेसिस के बारे में है जो अपन ने एक क्लास है वो ले ली है और आज अपन स्पर्मेटोजेनेसिस की दूसरी क्लास के बारे में कल की क्लास से आगे का टॉपिक है वो पढ़ेंगे। तो स्पर्मेटोजेनेसिस का जो डायग्राम वाला चैप्टर था वो मैंने आपको इसका पार्ट है वो समझा दिया है डायग्राम के माध्यम से। अब रही बात थ्योरी की, जो अपन इस क्लास के अंतर्गत करेंगे कि स्पर्मेटोजेनेसिस से संबंधित क्या थ्योरी है। अब अपन देखते हैं कि ये जो स्पर्मेटोजेनेसिस है उस स्पर्मेटोजेनेसिस की क्रिया को दो भागों में बांटा गया है। इसका पहला पार्ट है फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटिड और दूसरा पार्ट है स्पर्मियोजेनेसिस, यानी स्पर्मेटिड के निर्माण की प्रक्रिया और स्पर्मेटिड से स्पर्म का निर्माण। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटिड अवस्था की। तो फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटिड है, इसकी निम्न तीन भागों में बांटा गया है। फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटिड की क्रिया को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहली अवस्था है गुणन प्रावस्था, दूसरी है वृद्धि प्रावस्था और तीसरी है परिपक्वन प्रावस्था। तो आज अपन बात करेंगे सबसे पहले गुणन प्रावस्था की। इसमें क्या होता है कि जब पशु लैंगिक रूप से परिपक्व हो जाता है और प्यूबर्टी अवस्था में आ जाता है, मैं नर पशु की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, यानी जब नर पशु लैंगिक रूप से परिपक्व हो जाता है और प्यूबर्टी आ जाती है तो क्या होता है, वृषण की सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स की जर्मिनल एपिथेलियम द्वारा स्पर्मेटोजेनिक कोशिकाओं का निर्माण होता है और इन स्पर्मेटोजेनिक कोशिकाओं को स्पर्मेटोगोनिया कहते हैं। इन स्पर्मेटोगोनिया में क्या होता है, समसूत्री विभाजन होता है और समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है उनका ल्यूमन है जो स्पर्मेटोगोनिया कोशिकाओं से भर जाता है और इस स्पर्मेटोगोनिया सेल में समसूत्री विभाजन होता है जिससे गुणसूत्रों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है और एक द्विगुणित मातृ कोशिका से दो द्विगुणित पुत्री कोशिकाओं का निर्माण होता है। ये हो गई आपकी गुणन प्रावस्था। गुणन प्रावस्था में क्या होता है कि जो स्पर्मेटोजेनिक कोशिकाएं या स्पर्मेटोगोनिया सेल पाई जाती है उनमें समसूत्री विभाजन होता है और समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप इन कोशिकाओं की संख्या बढ़ती है। इन कोशिकाओं की संख्या बढ़ने के कारण इनका जो ल्यूमन है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का ल्यूमन है, वो स्पर्मेटोगोनिया कोशिकाओं से भर जाता है।
और एक मातृ कोशिका से दो पुत्री कोशिकाओं का निर्माण हो जाता है। अब अपन बात करें कि वृद्धि प्रावस्था या ग्रोथ फ़ेज़ के बारे में, तो अपन क्या देखते हैं कि सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के ल्यूमन की तरफ या सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के ल्यूमन में जो स्पर्मेटोजेनिक कोशिकाएं पाई जाती है वो स्पर्मेटोजेनिक कोशिकाएं सर्टोली कोशिकाओं से पोषण प्राप्त करके अपने आकार में वृद्धि करती है। यानी सेमनिफेरस ट्यूब्यूल्स के ल्यूमन में जो स्पर्मेटोजेनिक कोशिकाएं पाई जाती थी वो स्पर्मेटोगोनिया कोशिकाएं सर्टोली कोशिकाओं से पोषण प्राप्त करके अपने आकार में वृद्धि करती है और उनके आकार में वृद्धि होने के बाद द्विगुणित कोशिका होती है, उस द्विगुणित कोशिका का नाम है प्राथमिक शुक्र कोशिका, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। यानी वृद्धि प्रावस्था में क्या होता है कि जो स्पर्मेटोगोनिया है वो स्पर्मेटोगोनिया पोषण प्राप्त करके समसूत्री विभाजन द्वारा प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट का निर्माण करती है और ये प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है वो एक द्विगुणित कोशिका है। अब बात करते हैं अपन फॉर्मेशन ऑफ स्पर्मेटिड की अंतिम प्रावस्था परिपक्वन अवस्था के बारे में। इस अवस्था में क्या होता है कि जो समसूत्री विभाजन द्वारा प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल बनती है उस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट में प्रथम अर्धसूत्री विभाजन होता है और इस प्रथम अर्धसूत्री विभाजन से सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट या द्वितीय शुक्र कोशिका का निर्माण होता है और यह द्वितीय शुक्र कोशिका अगुणित होती है। उसके बाद क्या होता है कि सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट सेल में पुनः मियोसिस सेकंड होता है और इस मियोसिस सेकंड के फलस्वरूप जिन कोशिकाओं का निर्माण होता है उन कोशिकाओं को अपन स्पर्मेटिड कहते हैं। यानी सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है उसमें मियोसिस सेकंड होता है और उस मियोसिस सेकंड से स्पर्मेटिड का निर्माण होता है। और इसमें क्या होता है कि जो ये मियोसिस सेकंड है, मियोसिस सेकंड है जो सम अर्धसूत्री विभाजन है ये समसूत्री विभाजन के समान ही होता है। क्यों? क्योंकि इस विभाजन के दौरान गुणसूत्रों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है। और ये जो स्पर्मेटिड बनता है ये स्पर्मेटिड नहीं तो गतिशील होता है और नहीं इस स्पर्मेटिड में अंडे को निषेचित करने की क्षमता होती है। जो स्पर्मेटिड है वो पूंछ विहीन, अगतिशील व अंडे को निषेचित करने योग्य नहीं होता है। तो इसको गतिशील, पूंछयुक्त और अंडे को निषेचित करने योग्य बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा अपने को, इसका रूपांतरण या इस पर मियोजेनेसिस की क्रिया होगी। तो उसके पश्चात ही यह स्पर्मेटिड स्पर्मेटोजोआ में परिवर्तित हो पाएगा। अब बात करते हैं अपन दूसरी अवस्था के बारे में, स्पर्मियोजेनेसिस के बारे में, यानी स्पर्मेटिड फर्टाइल गैमेट जिसे अपन स्पर्मेटोजोआ कहते हैं, स्पर्मेटिड के स्पर्मेटोजोआ के रूप में रूपांतरित होने की प्रक्रिया को स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं। तो ये आपके शुक्राणु का निर्माण हो गया। तो इसका आपके संपूर्ण सारांश यही निकलता है कि नर में शुक्राणु के निर्माण की प्रक्रिया को स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं। क्वेश्चन इसमें यहीं से बनता है, एक तो स्पर्मेटोजेनेसिस और एक स्पर्मियोजेनेसिस, इन दो चीज़ की डेफिनेशन है वो बार बार एग्जाम में पूछी जाती है और बच्चे इसमें बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज होते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस, स्पर्मेटोजेनेसिस संपूर्ण शुक्राणु के निर्माण की प्रक्रिया है जिसमें फॉर्मेशन ऑफ हेड और स्पर्मियोजेनेसिस दोनों क्रियाएं शामिल होती है। दूसरा क्वेश्चन बनता है आपके स्पर्मियोजेनेसिस का। स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब होता है कि स्पर्मेटिड का स्पर्म में बदलना ही स्पर्मियोजेनेसिस कहलाता है। मियोजेनेसिस यानी माइट मियोसिस शब्द से आया ये। एक तो होता है स्पर्मेटोजेनेसिस, मेटोजेनेसिस में यानी इस क्रिया में तो माइटोसिस और मियोसिस दोनों विभाजन होते हैं, लेकिन स्पर्मियोजेनेसिस है जो शब्द आया आपके मियोसिस डिवीजन से। मियोसिस का मतलब उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाएगी। और इसमें भी क्या होता है, स्पर्मियोजेनेसिस में क्या होता है, जो शुक्राणु बनते हैं उन शुक्राणु में गुणसूत्रों की संख्या कैसी होती है, आधी होती है, अगुणित होते हैं। तो संपूर्ण क्रिया का सारांश यही है कि सबसे पहले जो स्पर्मेटोगोनिया सेल होती है उस स्पर्मेटोगोनिया सेल में समसूत्री विभाजन द्वारा उनकी संख्या में वृद्धि होती है। उसके पश्चात वृद्धि के बाद ये सर्टोली कोशिकाओं से पोषण प्राप्त करती है और पोषण प्राप्त करने के पश्चात अपने आकार में वृद्धि करती है। आकार में वृद्धि करने के बाद इसमें होगा मियोसिस फर्स्ट। मियोसिस फर्स्ट है जो होता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल में, और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल है वो होती है द्विगुणित। ये द्विगुणित प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल है जिसमें अर्धसूत्री विभाजन होगा और अर्धसूत्री विभाजन के फलस्वरूप दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट सेल का निर्माण होगा। ये दो स्पर्मेटोसाइट सेल है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट सेल, उनमें होता है मियोसिस सेकेंड और प्रत्येक एक सेल से दो कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो इस प्रकार दो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट सेल से कुल चार स्पर्मेटिड का निर्माण होता है। लेकिन शुरू में स्पर्मेटोगोनिया की संख्या कितनी थी? एक थी। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि नर पशु में एक स्पर्मेटोगोनिया से कितने स्पर्म का निर्माण होता है? तो नर में एक स्पर्मेटोगोनिया से चार स्पर्मेटिड या चार स्पर्म का निर्माण होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी। और दूसरी डेफिनेशन आपकी स्पर्मियोजेनेसिस है, वो बहुत ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, यानी स्पर्मेटिड का स्पर्म में बदलना ही स्पर्मियोजेनेसिस कहलाता है। अब ये आपके शुक्राणु का निर्माण होके शुक्राणु तैयार हो गया है। अब इस शुक्राणु की संरचना के बारे में अपन नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत देखेंगे कि शुक्राणु की संरचना किस प्रकार से होती है और उसके किस भाग का क्या नाम है।